ट्रंप साब आये थे ना दो साल पहले अपने भारत मोधी जी से मिलने तो जब उनकी पतनी भी उनके साथ आई तो उनकी पतनी मोधी जी को बोली मैंने केजरी वाल के स्कूलों के बारे में बहुत सुनाए मैं उसका स्कूल देखना चाहती हूँ मोधी जी ने बहुत समझाया बेहन मान जा केजरी वाल के स्कूल में माज ना जा दिल्ली में हमने स्कूल ठीक कर दिया सरकारी स्कूल सुना आप लोगों ने डिल्ली के स्कूल शांदार हो गये किस-किस ने सुना याद खड़े कर के बता हUA दिल्ली में सरकारी स्कूलों में गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं बाई साथ गरीबों के बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं पहले दिल्ली के सरकारी स्कूलों का बहुत बुरा हाल था हमने पिछले कुछ सालों में, साथ सालों में, दिल्लि के सरकारी स्कूल इतने शामदार कर दिये आप कहोगे केजरेवाल अपनी बढ़ाई खुदी कर रहा है इस बार हमारे सरकारी स्कूलों के नतीजे 99.7% नतीजे आए हैं, 99.7% इतिहास में 70 साल के भारत के इतिहास में सरकारी स्कूलों के नतीजे ऐसे निया और बाई साथ इस साल 4 लाख बच्चों ने प्राइवेट स्कूलों से नाम कटा के सरकारी स्कूलों में भरती कराएं अपने बड़े बड़े अब अमीर लोग भी अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में बेज रहे हैं बड़ी बात है बाई सब है कि नहीं है अभी दो साल पहले अमरीका के राष्ट्रपती अमरीका तो दुनिया का सबसे बड़ा देश है सबसे शक्तिशाली अमरीका के राष्ट्रपती इंडिया आए थे जब को इंडिया आए तो उनकी पत्नी भी उनके साथ आई थी पत्नी का नाम है मिलेनिया ट्रम्प ट्रम्प सब आए थे ना दो साल पहले अपने भारत मोधी जी से मिलने तो जब उनकी पत्नी भी उनके साथ आई तो उनकी पत्नी मोदी जी को बोली मैंने केजरी वाल के स्कूलों के बारे में बहुत सुना है मैं उसका स्कूल देखना चाहती हूँ मोदी जी ने बहुत समझाया बेहन मांजा केजरी वाल के स्कूल में मांज ना जा मैं अपने स्कूल दिखा दूँगा मैं बीजेपी वालों के स्कूल दिखा दूँगा मैं प्राइवेट स्कूल बोली ना मैं तो केजरी वाल के स्कूल देखो माननी नहीं वो वो माननी नहीं मोधी जी की बात वो हमारे स्कूल देखने आई बड़ी बात होगी बह давно में चाहते हूं पकूछ तो करी रख़ा होगा है मैं पूछना चाहता हूं यह धक्ष्टर साप के स्कूल कॉन देखने आया कोई आत पॉड़ोगा कोई श्री लंका वाला इस आया वह देखने कोई चलो बाहर वाले छोड़ो कोई अपने देश का ही कोई देखने आया हूं इनके स्कूल अब एक कुछ करोगे तभी तो कोई देखने आएगा तुमारे स्कूल